दोस्तों 22 जनवरी को राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा होना है और आप तमाम लोग जानते हैं कि राम मंदिर के नाम पर इस देश में राजनीति चल रही है। लगातार अलग अलग दल जो है, वो एक दूसरे पर हमलावर है। कोई राजनीतिक फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है, कोई किसी के राजनीतिक फ़ायदा उठाने पर सवाल खड़ा कर रहा है। इस बीच तमिलनाडु की सरकार, तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं, स्टालिन के पुत्र ने एक बयान दिया है। उन्होंने सीधे सीधे ये बात कही है कि राम मंदिर पे उनका क्या कुछ विचार है। वो कहते हैं कि जिस जगह मस्जिद को तोड़ करके मंदिर बनाई गई हो, मैं इसे बिल्कुल भी सही नहीं मानता हूँ। उन्होंने सीधे सीधे क्या कुछ बयान दिया है वो हम आपको बताते हैं। ये आपको जो दिखाई दे रहे हैं, ये MKStalin के पुत्र हैं और उन्होंने जो बयान दिया है वो हम आपको बताते हैं। MKStalin के जो पुत्र हैं जिनका नाम उदयनिधि स्टालिन है, वो कहते हैं कि मस्जिद गिराकर मंदिर बनाना हमें स्वीकार नहीं है, हम किसी भी धर्म के खिलाफ नहीं हैं। ये बात कह रहे हैं उदय उदयनिधि स्टालिन, जो कि MKStalin Tamil Nadu के चीफ मिनिस्टर हैं, उनके पुत्र हैं। ये आ, इन्होंने ये बयान दिया है। आपको बता दें कि उदयनिधि स्टालिन जो हैं वो अपने बयान की वजह से जाने जाते हैं और अक्सर देखा गया है कि इनके बयान से लोगों के अंदर नाराज़गी होती है। उदयनिधि ने वही बात कही है जो बात तमाम मुसलमान कहता है। वो ये मुसलमान लोग ये कहते हैं कि कुछ मुसलमानों को मंदिर बनाने से तकलीफ़ है, जबकि ऐसी बात नहीं है। हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, यहाँ लाखों की तादाद में मंदिरें हैं, लेकिन आपने कभी नहीं सुना होगा कि मुसलमान को इस बात से चिढ़ है कि भैया आपका मंदिर बन रहा है या आप मंदिर क्यों बना रहे हैं। मामला सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ का था कि बाबरी मस्जिद को शहीद करके वहाँ पर राम मंदिर क्यों बनाया गया, जबकि वहाँ पर 500 साल पहले से मस्जिद थी। आपको मालूम है कि इस पूरे मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने संज्ञान लिया और उन्होंने आस्था के नाम पर यह फैसला सुनाया कि ठीक है ना, इसे मंदिर बना देते हैं और बगल में कुछ दूरी पर एक ज़मीन दी गई जहां पर मस्जिद बनाने की बात की गई। ये बातें साफ होती है कि अगर ऐसी बात ना होती तो एक जगह उन्हें ज़मीन ना दी जाती, एक जगह उन्हें मस्जिद बनाने के लिए जो है ज़मीन नहीं दी जाती और एक जगह मंदिर नहीं बनता। आज उस पूरे मामले पर मंदिर बन रहा है, आधा अधूरा मंदिर अभी बना है कि उस पर प्राण प्रतिष्ठा करवाया जा रहा है, जिससे खुद हिंदू समुदाय के शंकराचार्य नाराज हैं। कई सारे दल के नेता भी इस पर सवाल खड़ा करते हुए ये कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी आरएसएस के साथ मिल करके इसे एक चुनावी जगह बना करके, मंदिर को एक चुनावी जगह बना करके दिखाने की कोशिश कर रही है और वहां से अपना वोट बैंक तैयार करने की कोशिशें हो रही है। इसमें कोई शक नहीं है और कोई दो राय नहीं है। आपको अगर इसके बारे में जानकारी लेना हो तो आप कभी भारतीय जनता पार्टी के एक्स हैंडल को, फेसबुक हैंडल को खोलिए और वहां पर देखिए कि वो क्या कुछ पोस्ट कर रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से आने वाले कुछ दिनों तक ये लोग लगातार सिर्फ और सिर्फ राम मंदिर पर पोस्ट कर रहे थे और राम मंदिर पर ही पोस्ट करेंगे और उससे कहीं ना कहीं राजनीतिक फायदा उठाने की पूरी की पूरी कोशिश कर रहे हैं। ये बातें साफ है, कहीं ना कहीं इससे सब कुछ क्लियर दिखाई देता है कि राम मंदिर इन लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ चुनावी मुद्दा है। चुनाव तक, चुनाव जीतने तक ये लोग राम मंदिर का जिक्र करेंगे और फिर एक वक्त जब चुनाव का आएगा उस वक्त फिर किसी नए मंदिर को या फिर इसी मंदिर से जुड़ी हुई किसी बातों को ला करके पेश कर देंगे। भारतीय राजनीति में सबसे बड़ा अफसोसजनक अगर कोई मामला है तो वो यही है कि भारत की राजनीति का नींव धर्म पर जो है वो कहीं ना कहीं उस, उसकी नींव जो है धर्म पे रख दी गई है। यही वजह है कि आज देश में तमाम मुद्दों को छोड़ करके लोगों को मंदिर और मस्जिद के मसलों में उलझा दिया गया है, ताकि कोई ये ना सवाल करे कि देश में बेरोजगारी क्यों है, कोई ये ना सवाल करे कि देश में नौकरी क्यों नहीं है, कोई ये ना सवाल करे कि देश में महंगाई क्यों है, कोई ये ना सवाल करे कि हमारे देश के बॉर्डर पे हमारे जवान सुरक्षित क्यों नहीं है, कोई ये ना सवाल करे कि आखिर क्या वजह है कि हमारे देश की भूमि पर कोई और मुल्क कब्जा कर रहा है, कोई ये ना सवाल करे कि क्या वजह है कि भारत लगातार चाइना से घिरता जा रहा है, कोई ये ना सवाल करे कि क्या वजह है कि भारत का तमाम अपने पड़ोसी रिश्तेदारों से, पड़ोसी मुल्कों से रिश्ते खराब होते जा रहे हैं। ये वजह है कि आज भारत की राजनीति में मंदिर और मस्जिद को ज़बरदस्ती घुसेड़ दिया गया है, ताकि आप तमाम लोग इसमें उलझे रहें और राजनीति की रोटी सेकने वाले लोग जो नेता हैं वो अपने बाप और बेटा बेटों को मस्त ज़िंदगी दे, बेहतरीन जो है ज़िंदगी गुजारने की तमाम जो कहा जा सकता है सहूलियात है वो उसे दे और आपको और आपकी नस्लों को लड़ाता रहे और अपनी रोजी रोटी पर काम करता रहे। यही वजह है कि भारत में तमाम मुद्दों को छोड़ करके मेन स्ट्रीम मीडिया को अपना गुलाम बना करके ये सत्ताधारी पार्टी जो है वो कहीं ना कहीं धर्म की राजनीति कर रहा है और ये देश धीरे-धीरे धर्म की राजनीति का ऐसा शिकार होता जा रहा है कि न जाने कब इस मुल्क के लोगों को इस बात का एहसास होगा कि इस देश में राजनेताओं ने इन लोगों के साथ धर्म की आड़ में ऐसा काम किया है, ऐसा जख्म दिया है जिसे ठीक कर पाना मुश्किल ही नहीं बल्कि कुछ हद तक नामुमकिन हो जाएगा। आप तमाम लोग अपनी राय।